नमस्कार आप देखने गमासान.com मैं हूँ आपके साथिक्षा भानपरी जहां एक और भारत में बेंगियां बेटों के कदम से कदम मिलाकर हर दरफ अपनी पहचान बना रही है वहीं दूसरी और आज भी बहुत से लोग बेटियों को अभिशाप मानते हैं बेटियां ही आग ये सब किस्मत की बात होती है कि कब किसे कितना मिलना है कुछ ऐसा ही हुआ गुजरात में रहने वाले एक परिवार के साथ जहां पर एक बेटी का जन्म हुआ बीस साल बात जन्मी बेटी का अनुख्य अंदाज में किया गया स्वागर इसके बात जो हुआ वह आपको हैरान करके रख सकता है देखिए स्कूली रिपोर्ट में गुजरात के मौरभी में एक बिजनसमेन के घर पूरे 20 सालों के बाद एक बेटी का जन्म हुआ और पूरा खांदाल इतना खुश है कि उन्हें समझ नहीं आ रहा कि क्या करें इस खुशी में परिवार ने बेटी के जन्म अपनी सारी जमा पूंजी निकाल कर उसके उपर पैसो की बारिश कर दी परिवार का कहना है कि उनके घर में बेटी 20 सालों के बाद आई है यानि लक्षमी का स्वरूप खुद उनके घर आया है ऐसे में उन्होंने दो दो सो और दो हजार के नोटों से बच्ची को ढग दिय घर में इतने सालों के बाद लक्षमी के आने पर उन्होंने लक्षमी से ही उसे ढग दिया परिवार के मताबिक वे बहुत सालों से दुआएं कर रहे थे कि उनके घर बेटी का जन्म हो क्योंकि बहुत सालों से सभी बेटी के लिए तरस रहे थे जिसके लिए कई पूजाए की तरह रखेंगे और वो उस घर की राजकुमारी ही है आपको बता दें कि इससे पहले हर्याना के जिंत जिले के एक गाउ मालवी में भी बेटी के जन्म पर खुशिया मनाए गई थी इस दोरान कुवा पूजन किया गया और बेटी के परिवार वालों ने जगर जगर इचे नहीं है और लड़कियां ही माता-पिता का नाम रोशन करती है हर्याना की तस्वीर इसलिए भी खास है क्योंकि कभी कोक में बेटियों का कटल कर दिया जाता था लेकिन आज उनके जन्म का जश्न मनाया जाता है subscribe our channel and press the bell icon for more updates